My dear friends, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग बात करते हैं cannulation technique के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इसको हम अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं नीडलिंग टेक्निक के बारे में, यानी नीडल लगाने के तरीके के बारे में। तो टोटल अभी तक तीन तरह की टेक्निक है। एक है Rope ladder technique, दूसरी है बटन होल टेक्निक और तीसरी है एरिया पंक्चर टेक्निक। तो एरिया पंक्चर टेक्निक तो वो अभी अलाउ नहीं है, लेकिन आम तौर से लोग एरिया पंक्चर टेक्निक का ही यूज़ करते हैं। अलाउ में सिर्फ Rope ladder technique है और बटन होल टेक्निक है। तो देखो, अगर Rope ladder technique के बारे में बात करें तो the cannulation site should be at least five to ten M M away from the previous puncture site. इसमें हमें हर बार cannulation साइट को स्टेप वाइज चेंज करना होता है, यानी हमने जहां पिछली डायलिसिस में नीडल लगाया था उससे हटकर पाँच से दस एम एम की दूरी पर हमें नीडल लगाना होता है। इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है A one, A two, A three और फिर लिखा हुआ है V one, V two, V three. तो ए का मतलब यहाँ पर है आर्टेरियल और वी का मतलब यहाँ पर वेनस है। तो इसमें देखिए आप स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर नीडल चेंज हो रही है, यानी कि अगर आज हमने आर्टेरियल नीडल ए वन पे लगाया था तो वेनस हमने लगाया था we one पर। नेक्स्ट डायलिसिस पर जब हम नीडल लगाएंगे तो आर्टेरियल पर हम लगाएंगे ए टू पर और वेनस लगाएंगे we to पर। उसी तरीके से जब अगली डायलिसिस पर मरीज़ आएगा तो हम आर्टेरियल नीडल लगाएंगे ए थ्री पर और वेनस नीडल लगाएंगे we three पर। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि जो पिछला दो cannulation हमने किया था या तीन cannulation किया था हमने, वो cannulation साइट या पंक्चर साइट वो हील हो जाएगा। हील का मतलब उसका जो ज़ख्म है वो भर जाएगा, तो फिर आगे आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और इससे जो सबसे बड़ा फ़ायदा होगा वो एन्यूरिज्म का फॉर्मेशन नहीं होगा या बनने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। जब एन्यूरिज्म बन जाता है तो पता ही है कि वहाँ की when weak हो जाती है और देखने में भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए बेहतर है कि हमेशा Rope ladder technique का ही यूज़ करें। दूसरी टेक्निक है button hole technique. Button hole technique का इस्तेमाल हम वहाँ पर करते हैं जहाँ पर मरीज़ का पंक्चर साइट वो लिमिटेड नंबर पर, यानी कि वेन बहुत लंबी नहीं है, वेन छोटी है और बार-बार आप साइट को रोटेट नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पर बटन होल टेक्निक का हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं कि जिस जगह पर और जिस एंगल से हमने पिछली नीडल लगाई थी, अगली डायलिसिस में भी हम उसी जगह पर और उसी एंगल से हम नीडल को लगाएंगे और ये हम कई बार रिपीट करेंगे। तो जब कई बार आप रिपीट कर चुके होंगे तो वहाँ पर फिर एक ट्रैक बन जाता है। तो जब ट्रैक बन जाता है तो फिर नीडल लगने में भी आसानी होती है और वहाँ पे दर्द भी नहीं होता है।
इस डायग्राम को आप देखिए, यहाँ पर सिर्फ दो ही एरिया है, एक आर्टेरियल का एरिया है, दूसरा वेनस का एरिया है। तो जिस जगह पे हमने आर्टेरियल नीडल लगाई थी वहाँ पर हम आर्टेरियल नीडल ही लगाएंगे, जहाँ पर हमने वेनस नीडल को लगाया था वहाँ पर वेनस ही लगाएंगे। हमेशा जो हमारी एंगल है और जो हमारा साइट है वो हमारा कांस्टेंट रहेगा। तीसरा जो टेक्निक है वो है area puncture technique. Area puncture में क्या होता है कि हम एक ही एरिया में तीन चार पॉइंट बना लेते हैं और फिर वहीं पर हम बार बार नीडल को लगाते रहते हैं। अब इससे नुकसान ये होता है कि जिस एरिया में हम बार बार नीडल को लगा रहे हैं वो एरिया वहाँ का वेन का आ, वीक हो जाता है। जब वो एरिया ब्लड वेसल्स वहाँ की वीक हो जाती है तो वो फिर फूलने लगती है, इसी को हम बोलते हैं एन्यूरिज्म। और जब वो फूलने लगती है तो फिर जब चूँकि वीक भी हो गई है, वहाँ की वेन पतली भी हो गई, तो रप्चर होने का चांस भी रहता है।